ओ मैं क्या, hello ji, welcome back to the channel. मेरा नाम है zahid akhtar. आज की वीडियो में हम करने वाले हैं समर कैजुअल शर्ट्स का हॉल। एक दो तीन चार नहीं, पूरे दस शर्ट्स के बारे में आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। चुन चुन कर लेकर आया हूं जो इस समर में ट्रेंड करने वाले हैं। ऑलमोस्ट हर बॉडी टाइप पर ये शर्ट्स चले जाएंगी। ऑल्सो आज की वीडियो में एक गिव अवे भी है। वीडियो के बीच में कहीं गिव अवे के रूल्स में बताने वाला हूं, सो मेक श्योर कि आप वीडियो स्किप ना करें, नहीं तो बाद में आप कहते हैं कि गिव अवे के रूल्स बताए नहीं थे। इससे पहले मैं अपनी वीडियो शुरू करें, दो बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताना चाहता हूं। अगर आप मेरी तरह ऑनलाइन शॉपिंग करने के बहुत ज्यादा शौकीन हैं और आप चाहते हैं कि आपको सबसे पहले डील्स मिलती रहे, कैसे मैं महंगे महंगे कपड़े सस्ते में ले लेता हूं, वो सब मैं बताता हूं अपने इंस्टाग्राम के ब्रॉडकास्ट चैनल पर। सो मेक श्योर कि आप मेरे इंस्टाग्राम पर जब मुझे फॉलो करें तो मेरा ब्रॉडकास्ट चैनल ज्वाइन कर लें। उसके अलावा मेरा Telegram चैनल है जहां पर भी हम डील्स डालते रहते हैं, बट ज्यादातर जो डील्स है वो मेरे ब्रॉडकास्ट चैनल पे आती है। ऑल्सो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज, बहुत सारी बातें ऐसी हैं, बहुत सारे टॉपिक्स ऐसे हैं जो हम यहाँ नहीं डाल सकते, obviously because of YouTube community guidelines. वो सब मैं डालता हूं Telegram चैनल पर। सो मेक श्योर कि आप मेरे को Telegram पर और मेरा ब्रॉडकास्ट चैनल जो है इंस्टाग्राम पे, दोनों को फॉलो कर रहे हो। चलिए जी स्टार्ट करते हैं सबसे पहली शर्ट से, जो कि होगी एक शीयर पैटर्न वाली ब्लैक शर्ट। साइज इसका मैंने मीडियम मंगवाया हुआ है। इसको आप सी थ्रू शर्ट भी कह सकते हैं। कहने का मतलब है कि आपके अंदर का अंग दिखेगा जब आप इस शर्ट को पहनते हैं। तो आपको पहनना भी है और आप कंफ्यूज भी हैं तो उस केस में आप अंदर एक ब्लैक वेस्ट कैरी कर लीजिएगा। ब्लैक वेस्ट स्पेशली बोल रहा हूं, उससे दो चीज हो जाएगी। एक तो आप इसको एज अ लेयरिंग भी पहन सकते हैं और आप इसको बटन अप करके भी पहन सकते हैं। अगर आप एमिटी शारदा जैसे कॉलेज वाले छात्र हैं तो इसको कॉलेज में पहन लीजिएगा, अदरवाइज इसको कॉलेज में पहनकर मत जाइएगा। उसके अलावा हैंग आउट है, पार्टी है, बीच है, क्लबिंग है, गोवा है, हर जगह के लिए ये बेस्ट सूटेड है। मतलब कॉलेज में अगर बहुत ज्यादा रिस्ट्रिक्शन है तो मत पहनेगा, नहीं तो आपके कॉलेज वाले आपको तो गाली देंगे, मुझको भी गाली देंगे। एक बात समझना गाइस, मेरी जो भी वीडियो होती है ना, वो हर एज ग्रुप के लोगों को मद्देनजर रखते हुए बनाई जाती है। कभी किसी वीडियो में आ जाता है कि फॉर्मल नहीं बनाते, किसी वीडियो में आ जाता है कि सिर्फ कॉलेज वालों के लिए बनाते हो, किसी वीडियो में आ जाता है कि ऑफिस वालों के लिए नहीं बनाते हो। तो आज की जो वीडियो है हर एज के ग्रुप को मद्देनजर रखते हुए बनाई गई है। अभी जरा सेकंड शर्ट की बात करते हैं। वैसे सेकंड शर्ट एकदम सेम है जो मैंने ब्लैक वाली दिखाई थी, इसका ये वेरिएंट दूसरा थोड़ा क्रीमिश साइड पर है। इसको जब भी आप वियर करें तो कोशिश करिएगा कि आपका जो बॉटम है वो डार्क टोन पर होना चाहिए। ब्लैक है तो बहुत बढ़िया है। Moving on to our third shirt, जो कि होने वाली है एक प्रिंटेड शर्ट। अगर आप लोग ने मेरा समर फैशन ट्रेंड वाला वीडियो देखा होगा तो मैंने उसमें कहा था कि इस साल बोटानिकल प्रिंट्स, प्रिंटेड शर्ट्स काफी ज्यादा ट्रेंड करेंगे। मैं सच बता रहा हूं, इस डिजाइन को जब मैंने पहली बार देखा था मैंने कहा था ये मेरे वार्डरोब पे होना चाहिए। साइज मैंने मीडियम वियर किया हुआ है, रेगुलर फिट शर्ट है, इसका कपड़ा बहुत मुलायम है। ये बेस्ट रहेगा हमारे सारे यंग सब्सक्राइबर्स के लिए। अगर आप अपने आप को यंग समझते हैं तो इस शर्ट को डेफिनेटली ट्राई करिएगा। वैसे डिस्क्रिप्शन में मैं सारे बेस्ट बाय लिंक्स डाल दूंगा। इनके अलावा और भी जो इनसे मिलते जुलते या जो मेरी और रिकमेंडेशन है मैं उनकी भी लिंक्स डाल दूंगा। सो मेक श्योर कि आप डिस्क्रिप्शन जरूर चेक किया करें। एंड ये जो मैंने शर्ट पहनी है इसके बारे में भी थोड़ी देर में हम बात करेंगे। जरा नेक्स्ट शर्ट के बारे में बात करते हैं। लास्ट ईयर मैंने इसको परचेस किया था एंड बहुत ज्यादा मेरे को इस पे कॉम्प्लीमेंट मिले। वर्टिकल स्ट्राइप शर्ट है। जितने भी लोग ओवर साइज की तरफ हैं, जिनको लगता है कि वो थोड़े मोटे हैं, एक तो आजकल हर इंसान को लगता है कि वो मोटा है, तो उस केस में आपको वर्टिकल स्ट्राइप वाली पहननी चाहिए। वैसे इसका एक वेरिएंट और अवेलेबल है जिसमें आपको ग्रीन और व्हाइट का कॉम्बिनेशन मिलता है। साइज अगेन मीडियम मैंने वियर किया हुआ है। मेरा चेस्ट है 40, मेरी हाइट है 5'8, मेरा बाइसेप्स का साइज है 14.2। जी हाँ, थोड़ा सा बढ़ गया है, अभी रोजे में घट गया हो तो मुझे पता नहीं है, बट अभी मेरी मेजरमेंट यही है। और ये स्लिम फिट पैटर्न पर शर्ट है। मैंने अपनी बहुत सारी get ready with me videos में इसको दिखाया हुआ है। मुझे लगता है मेरे बहुत सारे व्लॉग्स में भी मैंने आपको ये शर्ट दिखाया था एंड आज भी मैं आपको ये रिकमेंड कर रहा हूं। ब्लैक व्हाइट के अलावा जब आप कलर ऑप्शन देखने जाएं तो आपके वार्डरोब में ब्लू शेड्स होने बहुत जरूरी हैं, लेवेंडर शेड्स होने बहुत जरूरी हैं। जरा नेक्स्ट शर्ट की बात करते हैं। अगेन एक शीयर पैटर्न है जो हमने स्टार्टिंग में देखा ब्लैक और क्रीम, उससे अलग इसका डिजाइन है। इसमें थोड़ा ज्यादा आपका अंग प्रदर्शन होगा। इसके साथ मैं आपको बोलूंगा, अगर आप इसको एज अ लेयरिंग के लिए यूज कर रहे हैं, मतलब कहीं पार्टी वार्टी वाले जोन में, तो अंदर ब्लैक वेस्ट पहनिएगा और बटन खोल के रखिएगा। बटन खोलने का मन नहीं है तो अंदर फिर आप व्हाइट बनियान पहनिएगा। और इसका साइज मैंने लार्ज वियर किया हुआ है। फैब्रिक की बात करूं, 100% पॉलिएस्टर फैब्रिक का बना हुआ है ये शर्ट, तो देख लीजिएगा आपको पॉलिएस्टर सूट करता है कि नहीं करता है। अभी जरा बात करते हैं इस शर्ट के बारे में। इस स्टाइल की शर्ट बहुत ज्यादा ट्रेंड कर रही है। इस स्टाइल से मेरा क्या मतलब है, अगर आप ध्यान से देखें तो स्टिचिंग जो है वो अलग से आपको दिखती है। इस शर्ट में अगर स्टिचिंग इसी कलर से की गई होती तो शायद ये इतनी अच्छी आपको ना लग रही होती। सिंस इसकी स्टिचिंग जो पूरा कॉन्ट्रास्ट दे रही है इस पूरे शर्ट को, यही रीजन है कि ये थोड़ा इसको अलग बनाती है। अगर आप यूज टू नहीं है इस टाइप के कपड़े से तो पहली बार में आप कहेंगे ये वॉचमैन वाली शर्ट क्यों पहन के आए हो, <laughs> बट बहुत ज्यादा इन है। इसके साथ कोशिश करिएगा कि आप ब्लैक ही पहने तो ज्यादा अच्छा दिखेगा ये। Moving on to our next shirt जो कि होगी एक ब्लैक शर्ट। अगर आप इसको ध्यान से देखें तो ये रेगुलर सॉलिड ब्लैक शर्ट नहीं है। वो जो लाइक्रा मटेरियल वाला कपड़ा आता है ना, वो जो स्ट्रेचेबल टाइप का कपड़ा, वैसे टाइप का कपड़ा है एंड वर्टिकल इन्होंने पूरा डिजाइन किया है। साइज मैंने ये लार्ज पहना हुआ है and this is not oversized. No matter आप करते क्या हैं, आपकी एज क्या है, ये हर शख्स पर अच्छी लगेगी। अभी जरा गिव अवे के बारे में बात कर लेते हैं। बहुत सिंपल से रूल है। पहला रूल है आपका चैनल का सब्सक्राइबर होना। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है कर दीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा कि आपको कौन सा फैशन बहुत अच्छा लगता है, स्ट्रीट स्टाइल, कैजुअल या फिर ओल्ड मनी। इस वीडियो को उठाकर आपको शेयर करना है आपकी इंस्टाग्राम स्टोरी पर, और जब आप शेयर करें मेरे इंस्टाग्राम हैंडल को आप टैग कर दें द zahid akhtar. मुझे पता रहना चाहिए कि कौन कौन पार्टिसिपेट कर रहे हैं। बस जी इतना ही है। जैसे ही इस वीडियो पर 5000 लाइक पूरे होंगे, हम किन्हीं दो लकी विनर्स को देंगे दो दो हजार रुपए के गिफ्ट वाउचर्स, जिससे वो कुछ भी खरीद सकते हैं 2000 रुपए के। सारे रूल्स डिस्क्रिप्शन में मैंने डाले हुए हैं, कमेंट में पिन रहता है। मेक श्योर कि आप वो हर चीज देखें आप पार्टिसिपेट करें। बहुत लोग मेरे को मैसेज करते हैं कि यार हमने तो किया था, हमको मिला नहीं। आपने रूल शायद फॉलो नहीं किए होंगे सारे। चलिए जरा नेक्स्ट शर्ट को देखते हैं जो कि होगी एक प्रिंटेड शर्ट। मेरे समर आउटफिट वाली वीडियो में मैंने आपको इस शर्ट के साथ आउटफिट बनाकर दिखाया था। एक गेट रेडी विद मी में भी मैं इसको यूज कर चुका हूं। क्यूबन कॉलर स्टाइल पर ओवर साइज शर्ट है, फैब्रिक इसका कॉटन है और इतना मक्खन कपड़ा है ना ये, मतलब इतना मैं शूट करता हूं इंडोर, बहुत सारे कपड़ों में ना मेरे को गर्मी होने लगती है, इसमें मेरे को पसीना एकदम नहीं हुआ। Which means कि जितने भी लोगों को पसीना ज्यादा होता है, स्वेटिंग ज्यादा होती है, वो लोग को तो इस टाइप के फैब्रिक वाले शर्ट लेने ही चाहिए। अपार्ट फ्रॉम this, college वाले हो, डेट पर जा रहे हो, पार्टी कर रहे हो, क्लबिंग कर रहे हो, हर जगह ये परफेक्टली जाएगा। अगर आपकी बंदी को बोहो पसंद है ना, बंजारा फैशन पसंद है, वो मोहब्बत कर लेगी आपसे फिर से। <laughs> जरा नेक्स्ट शर्ट के बारे में बात करते हैं जो कि होगी एक नेटेड पैटर्न पे पोलो शर्ट। इसमें बहुत अलग अलग कलर ऑप्शंस अवेलेबल हैं, आपका जो मन करता है आप ले सकते हैं। अभी मैंने रिसेंटली अपने इंस्टाग्राम पर एक फैशन इंस्पिरेशन वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको ये शर्ट दिखाई थी। जो लोग मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो करते हैं उनको पता है। ये बेस्ट सूटेड है ऑफिस वालों के लिए, जो ओल्ड मनी बनाना चाहते हैं उनके लिए। इसको आप कैजुअल वेयर में भी पेयर कर सकते हो, स्ट्रीट स्टाइल में भी पेयर कर सकते हो, ओल्ड मनी में भी पेयर कर सकते हो। साइज मैंने इसका मीडियम वेयर किया हुआ है। Last but not the least, हमारी दसवीं और आखिरी शर्ट होने वाली है एक printed shirt with Cuban collar style. इस शर्ट को पहनकर जो मैंने दो तीन वीडियो डाली, मेरे को बहुत कॉम्प्लीमेंट मिले आप लोग से। इनफैक्ट एक अगेन बोल रहा हूं मैं, अगर आप मेरे को इंस्टा पे फॉलो कर रहे हो तो आपको पता होगा पहले कि मैं क्या क्या खरीदता हूं, क्या क्या दिखाता हूं। मैंने एक get ready with me video बनाई थी जिसमें मैंने आपको ये दिखाया था। रेगुलर फिट पे शर्ट है, बाइसेप्स पे थोड़ा इसका बाजू टाइट होता है, मुझे अच्छा लगा पर्सनली because मेरी बाइसेप्स फ्लॉन्ट होती है। साइज मैंने इसका मीडियम पहना हुआ है। हम बस ओल्ड मनी फैशन में ही न्यूट्रल कलर्स की बात करते हैं, वो मिट्टी कलर हो गया, टैन कलर हो गया, ब्राउन कलर के शेड हो गए। जब कैजुअल वेयर की बारी आती तो हम इस कलर को ऐसे दरकिनार कर देते हैं। बट मेरे भाइयों, मुझे ऐसा लगता है कि आपके पास इस टाइप के शेड्स वाले कपड़े भी होने चाहिए। और जो लोग बोलते हैं ना कि printed, knitted, sheer pattern, floral, ये सब छपरी पहनते हैं, तो बात यह है कि लोमड़ी की कहानी आपने सुनी होगी, जब उसको अंगूर नहीं मिले तो उसने कहा कि अंगूर खट्टे हैं। And with this I rest my case. हमने दस कैजुअल शर्ट्स के बारे में बात करी, कौन सी आपको अच्छी लगी नीचे कमेंट करके आप बता सकते हैं, कौन सी आप खरीदेंगे, कौन सी आपके पास पहले से थी आप वो भी मुझे बता सकते हैं। सबके as always best buy links are in the description. मेरा व्लॉग चैनल है वैसे बंजारा जाहिद, उस पर भी मैं व्लॉग कर रहा हूँ। अगर आप लोग अभी तक नहीं देख रहे हैं देख लीजिएगा। ईद के बाद पहली राइड होगी मेरी हिमाचल प्रदेश की, उसके लिए तैयारी कर रहा हूँ, वो सब डिटेल्स आपको बंजारा जाहिद पर मिलेगा। बस यही था आज की वीडियो में, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, अंटिल then नमस्ते, अल्लाह हाफिज।